Hello and welcome to my channel. तो गाइज़ आप लोग जो है काफ़ी सारे Instagram के अकाउंट पर पोस्ट देखे होंगे कुछ इस तरीके का जो अभी आपके स्क्रीन पर दिख रहा है। T shirt white T shirt के ऊपर उनका प्रोफाइल का यानी कि Instagram का आईडी का जो प्रोफाइल है वो लगा होता है। कभी कभी ऐसा भी देखे होंगे दीवार पर है पूरा प्रोफाइल, उसके सामने मॉडल खड़ा है और फोटोशूट वगैरह कर रहे हैं। तो गाइज़ आजकल जो है Instagram पर ये काफ़ी ट्रेंड पर चल रहा है। अगर आप इस तरीके की एडिटिंग करके अपने Instagram आईडी पर अगर अपलोड करते हो तो आपका आईडी जो है बहुत जल्दी ही ग्रो होता है। एक हफ्ते में आपका जो आईडी है ना वो बहुत जल्दी ग्रो होते नजर आएगा। तो गाइज़ आज हम सीखने वाले हैं कि किस तरह से ये व्हाइट T-shirt के ऊपर आपको अपना जो प्रोफाइल है वो यहाँ पर एडिट करना है, यानी कि आपको लगाना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। उसके एप्लीकेशन का नाम है PicsArt. उसके बाद आपको और एक चीज़ डाउनलोड करना है, वो है अपना व्हाइट वाला T-shirt, यानी कि पूरा ब्लैंक T-shirt जो आपके सामने अभी नजर आ रहा है। तो दोनों का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन पर दे दिया है, आप जाके डाउनलोड कर लेना है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको PicsArt को ओपन कर लेना है। करने के बाद यहाँ पर ऊपर आप देख सकते हो जी ई एन ऑल फोटोज़ लिखा है, वहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। करने के बाद ऊपर देखिए रिसेंट लिखा है, तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपका जो भी फोटो जहाँ पर भी होगा वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो देखिए गाइज मेरा यहाँ पर ब्लैंक वाला जो T-shirt है वो यहाँ पर मैंने ले लिया, ठीक है। तो ये आ चुका है व्हाइट वाला T-shirt, आपको भी इस तरीके का ले लेना है। उसके बाद दोस्तों आप नीचे देख सकते हो आपको जो है काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलता है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन है ऐड फोटो, इसको जो है क्लिक कर लेना है। तो ऐड फोटो को क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, अपना जो प्रोफाइल है ना, जो Instagram का प्रोफाइल है उसका एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको क्रॉप करना है। क्या क्रॉप करना है, ऊपर आप देख सकते हो वो जो नोटिफिकेशन बार है ना, जहाँ पर टाइमिंग दिखता है, बैटरी दिखता है, नेटवर्क दिखता है, वहाँ तक जो है आपको क्रॉप कर देना है, ठीक है। यानी कि आपका जो प्रोफाइल है ना वहाँ तक आपको क्रॉप कर देना है। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, आपको शायद समझ नहीं आ रहा होगा। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। और यहाँ पर आप गाइज देख सकते हो ऊपर जो है मेरा प्रोफाइल था कि मैंने किया है, बाकी का पूरा क्रॉप कर दिया। आपको जो है इस तरीके क्रॉप कर लेना है। करने के बाद इसको जो है ऐसे खींच के आपको बड़ा करना है, देखिए। और जो प्रोफाइल है ना वो जो T-shirt का जो नेक है वो नेक के बराबर नीचे आना चाहिए, ठीक है। और यहाँ से एडजस्ट कर लेना है आपको जितना आता है, T-shirt के बाहर नहीं जाना चाहिए। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो आ चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे से थोड़ा स्लाइड कर लेना है, ठीक है। स्लाइड करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो एक ब्लेंड का ऑप्शन है, ये देखिए ब्लेंड का ऑप्शन है, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। करने के बाद यहाँ पर स्क्रीन लिखा है, मल्टीप्लाई लिखा है, डार्कन लिखा है, तो आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद ऊपर देखिए इरेज का बटन दिख रहा है, इरेज पर क्लिक कर लेना है। करने के बाद नीचे और एक ऑप्शन आ रहा है इरेज का, उसको सिलेक्ट फिर से करना है। करने के बाद जो साइज़ है ना उसको जो है आपको यहाँ पर नाइनटीन ट्वेंटी रख देना है, ट्वेंटी रखा मैंने, ओपोसिटी हंड्रेड रखना है और जो हार्डनेस है उसको 90 के आसपास रख देना, ठीक है। मैं 90 रख दिया। फिर से आपको इरेज के ऊपर क्लिक करना है और अभी क्या करना है, फोटो को जो है आपको जूम इन करना है और कुछ इस तरीके का अपने उंगलियों से जो है इसको इरेज कर लेना है, ठीक है। तो चलिए मैं पूरा इसको जो है इरेज कर लेता हूँ। और गाइस ध्यान दीजिए, इरेज करते वक्त जो अपना T-shirt के ऊपर है वो इरेज नहीं होना चाहिए, फिर गड़बड़ हो जाए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हो पूरा हमारा जो है एडिटिंग हो चुका है, इरेज वगैरह हमने कर लिया है। तो आपको जो अच्छे से इरेज कर लेना और यहाँ पर जो फोटो है हमारे T-shirt के ऊपर लग चुका है। अभी आपको क्या करना है, ऊपर जो राइट का बटन दिख रहा है उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। करने के बाद आपको फिर से जो है उस राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पर सेव जो गैलरी है ना उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो सेव टू गैलरी हो चुका है। अभी गाइज मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए ये हमारा फोटो रहा। तो देख सकते हैं गाइज ये पूरा अच्छे से हमने जो इरेज कर लिया नीचे से, तो आपको अच्छे से जो है इरेज कर लेना है, ठीक है। तो गाइज उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद है। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करना।